आस्था की डुपकी, पुण्णी की डुपकी, सीहस्थ को किस प्रतीक के रूप में जाने हैं? कुछ दिनों पहले प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी कह रहे थे कि सीहस्थ मतलब केवल नागा साधू नहीं है, सीहस्थ मतलब बड़े-बड़े पन्नों पर छपने वाले उन साधूं के चित्र नहीं है, सीहस्थ दरसल एक परंपरा का नाम है, एक सब्धिता का नाम है, एक संस्कृति का नाम है, सीहस्थ मतलब वो कुमब जो 12 साल में एक बार वैचारिक मन्थन को, आलोडन को मंच देता है, उस महत्व को समझता है, जहाँ पर 12 साल में एक बार, यहाँ पर सारे संत्र समाज को, जमात को इखटा होना है, आम जनता को भी आना है समाज के लिए दिशा निर्देश प्राप्त करने है लेकिन सिहस्त चन प्रतीकों का नाम हो गया है जाहे वो रामगाट की डुपकी हो या प्रयाग में संगम की डुपकी हो या फिर ये संतों का शाही स्नान हो क्या हम इन प्रतीकों से आगे ले जाकर सीहंस्त के जरीए समाज में जो दिक्कते हैं परेशानिया हैं गड़बडिया हैं उनको दूर करने तक पहुच पाएंगे ये सवाल हर होने वाला सीहंस्त तब तक पूछता रहेगा जब तक कि हम सीहंस्त को एक व्यावारिक विचार तक नहीं लेजा पाएंगे